करने वाले सभी दुखों को हरने वाले हैं सच्चे मन से भगवान श्री सत्य नारायन का व्रत करने पूजा करने और कथा सुनने से निश्चित ही लाब मिलता है अगर आप भगवान सत्य नारायन का व्रत और पूजा करना चाहते हैं तो इसे आप कभी भी कर सकते हैं लेकिन गर आप इसे पूर्णिमा की दिन संक्रांती के या फिर गुरुवार के दिन करते हैं तो बहुत सर्वोत्तम माना जाता है वुरत के दिन आप इसनान करके पवित्र हो जाएं अपनी मंदिर में आसन पर बैठकर भगवान गणेश मागोरी बरुंद देवता विश्नु भगव भगवान सत्य नारायन का ध्यान कीजिए पूल धूप दीप नवे यग्यो पवीत अर्पित कर भगवान सत्य नारायन से प्रार्थन कीजिए कि हे भगवन मैंने जल पुष्वाधी समस्त सामगरी पूरी श्रत्ता और विश्वास के साथ आपके चर्णों में अर्पित कर अब आप इसे कृपा कर स्विकार कीजिए आपको मेरा बारंबार प्रणाम है इसके बाद आप भगवान सत्य नारायन की इस कथा को पड़ सकते हैं या सुन सकते हैं पवित्र तीरत स्थल नैमिशारणी में एक बार एकत्रित हुए आर्या वर्थ के 88,000 महेश्यों ने मुन करता जा रहा है इसलिए है मुनिवर मनुश्य के कल्यान के लिए कृपा कर कोई ऐसा उपाए बताई जिससे मनुश्य को पुर्ण लाब हो और उसके जीवन की मंगल कामनाएं पूरी हो सके तब श्री सूत जी महराज कहने लगे है रिश्यों आपने विश्व कल्यान के उसे अब आप सब भी चिंता मुक्त होकर सुनिए नारत जी मानव के कल्यान की इच्छा से विभिन लोकों का ब्रहमन करते वे प्रत्वी लोक में पहुंचे प्रत्वी लोक में अपने अपने कर्मों के अनुसार लोगों को दुखों से पीडित देखकर नारत जी बड़े परिशान हुए और मन में विचार करने लगे कि इन प्राणियों के दुख का निवारन कैसे होगा जब वह कोई उपाए ना सोच सके तब तीनों लोकों के स्वामी भगवान श्री हरी विश्नु के सामने उपस्थित हो गए वहां नारत जी ने श्वेत पून और चार मनुष्य का मन और वानी भी आपके गुणों का वर्णन नहीं कर पाती आप सर्विस्रेष्ट और सर्वोपरी हैं आपका कोई आधी मध्य और अंत नहीं है मैं आपको नमस्कार करता हूं इस प्रकार नारत जी द्वारा इस्तुति किये जाने पर भगवान विश्णु मुस योनियों में रहते हुए अनेक दुखों से पेडित हो रहे हैं हे तृलो की नात मुच्वर क्रिपा करके कोई ऐसा उपाए बताई जिससे उनका दुख नस्ठ हो सके और वे सुख संपत्ती का भोग करते वे अंतसमय में मोक्ष को प्राप्त कर सके तब स्रस्टी के पालन हा भगवान श्री हरी कहने लगे हे नारद मुनी अब मैं ऐसे व्रत का वर्णन करने जा रहा हूं जिसे करने से विश्व के सभी इस्तरी पुरुषों को पापों से मुक्ति मिल पाएगी निर्धनता नस्ठ होने से मनुष्य सुख संपति के समुद्र में तैरता हुआ आनंद प व्रत के लिए विदिविधान की जानकारी चाहिए तो भगवान श्री हरी कहने लगे मनसा वाचा कर्मना शुद्ध होकर मनुष्य भक्ति एवं श्रद्ध भाव से किसी भी दिन यह व्रत कर सकता है नैवेद्यादी भक्ति भाव से अर्पित कर ब्रहमनों को भोजन कराकर दक्षिना देनी चाहिए इस प्रकार सत्य नारायन भगवान की आराधना करने से व्यक्ति के सभी कस्टों से मुक्ती मिल जाती है धन संपन और सुखी होकर आनंत पूर्वक वह जीवन व्यतीत करता है श्री सूत जी महराज आगे कहने लगे हे रिश्यो मुनियों अब मैं आपको उस निर्धन ब्रहमन की कथा सुनाने जा रहा हूं जिसने श्री सत्य नारायन भगवान का सबसे पहले व्रत किया श्री सत्य नारायन भगवान का व्रत करने से उस ब्रहमन की निर्धनता दूर होने के साथ साथ उसके सभी कस्ट भी दूर हो गए प्राचीन काल में पहनिर्धन ब्राहमण देवों की प्रेनगरी काशी में रहा करता था, बिक्षा मांकर वे किसी तरह अपना जीवन यापन कर रहा था, ब्राहमण की दुर्दशा देखकर ब्राहमणों से प्रेम करने वाले श्री सत्यनारैन भगवान ने एक दिन बुड़े व्यक्ति के में उसके पास जाकर बड़े आदर सम्मान से उससे पूछा, हे ब्राहमण देता, तुम इस तरह घर-घर भिक्षा मांगर अनेक कस्टों को सहन करते वे कैसे जीवन यापन कर रहे हो, दरिद्र ब्राहमण कहने लगा, हे मित्र, मुझे आये का कोई भी साधन प्राप्त नही हैं, इसी वज़े से मैं भिक्षा मांगर जीवन यापन करता हूँ, अगर आप मेरी निर्धनता दूर करने का कोई उपाय जानते हो, तो मुझे अवश्य बताइए, निर्धन ब्राहमण की बात सुनकर, बुड़े व्यक्ति ने कहा, हे मित्र, श्री सत्य नारान भगवान क की पूजा आराधना करने से, तुम्हारी सभी मनुकामनाई पूरी हो जाएंगी, और तुम्हारे घर में धन संपत्ति की वर्षा होने लगेगी, ब्राहमण को व्रत करने की विधी बताकर, सत्य नारान भगवान वहां से आगे की ओर चल दिये, और कुछ दूर जाकर अंतर बर श्री सत्य नारान भगवान का ध्यान करता रहा, प्रातहकाल उठकर सत्य नारान भगवान का व्रत करने का निश्य करता हुआ, निर्धन ब्राहमण भिक्षा मांगने के लिए निकल पड़ा, उस दिन ब्राहमण को भिक्षा में बहुत सारा धन मिल गया, और घर लोटक उसने आसपास के लोगों के साथ श्री सत्ति नारायन भगवान की पूजा करकर उन्हें वरत कथा सुनाने के बाद सभी को प्रसाद दे कर स्वेम भी प्रसाद ग्रहन किया और इस प्रकार कुछ ही दिनों में ब्रहमण की निर्धनता दूर हो गई उसके घर में धंधाने की व श्री सत्ति नारायन भगवान की व्रत कथा सुनकर यह व्रत किया और उनके सभी कस्ट दूर हुए धन संपत्ती से संपन उस प्रहमणने हर महा नेमित रूप से व्रत करते हुए जब अगले महिने श्री सत्ति नारायन भगवान का व्रत किया तो उस व्रत में बहुत से बं लकड़हारे ने लकड़ियों के गठर को जमीन पर रखा और घर के आंगन में पहुंच कर उस प्रहमर्ण से पूछा है ब्रहमर्ण देप्ता आप इस समय किसका पूजन कर रहे हैं इस प्रत्कुप करने से क्या लाब होता है किरपा करके मुझे सब बातें बताईए बूढ़ लकड़हारे ने सोचा कि आज लकड़ियां बेचने से जो धन मिलेगा उस धन से मैं श्री सत्यनारण भगवान की पूजा करूंगा ऐसा विचार करने से उस दिन लकड़हारे को लकड़ियों के अधिक रुपए मिले तब लकड़हारे ने उन रुपेयों से केले घी के लोग भी समिलित हुए श्री सत्यनारण भगवान की पूजा और प्रत कथा सुनने के बाद लकड़हारे ने प्रसाद पाठ कर स्वयंभी प्रसाद ग्रहन किया सत्यनारण भगवान की कृपा से लकड़हारे के घर में धंधाने की वर्षा होने लगी उसकी निर्धनता दूर हो गई और सभी सुकों को भोग कर वहलकडारा अंत में व्यकूंट धाम को चला गया श्री सूत जी बोले हे रिश्यों मुन्यों अब मैं आपको आगे की कथा सुनाता हूं प्राचियन समय में कनकपुर में उलका मुख नाम का एक बुद्धिमान और सत्यवादी वे दोनों पति-पतनी हर महीने श्री सत्य नारैन भगवान का व्रत किया करते थे श्री सत्य नारैन भगवान की कृपासे उनके महल में धन संपत्ति के भंडारे भरे रहते थे उनकी सारी प्रजा बहुत आनन से जीवन्यापन कर रही थी एक बार राजा और रानी बहुत स कर रहा था वह बहुत सा धन कमा कर अपने नगर लौट रहा था उसका सारा धन उस नाव में ही रखा हुआ था नाव से उतर कर व्यापारी राजा के पास पहुचा राजा को पूजा करता देखकर उसने पूछा हिराजन आप इन सब लोगों के साथ मिलकर किसकी पूजा कर रह पूछे जाने पर उसे व्रत और पोजा करने की विधी भी बताई राजा ने व्रत कथा सुनने के बाध व्यापारी को प्रसाद भी दिया श्री सत्य नारायन भगवान का ध्यान करते पे व्यापारी ने प्रसाद ग्रहन किया और वापस लोटकर अपनी पत्नी लीलावती से कहा हमारी कोई संतान नहीं है कनकपुर के राजा उलका मुख ने मुझे बताया है कि श्री सत्य नारायन भगवान कवरत अवश्य रखोंगा व्यापारी के ऐसा निश्य करने के कुछ समय बाद ही उसकी पत्नी लीलावती कर्फवती हो गई नवे महिने में उसने एक सुन्दर कन्या को जन्म दिया व्यापारी ने पुत्री के जन्म पर बहुत खुशिया मनाई लेकिन सत्यनारण भगवान का व्रत नहीं किया जब उसकी पत्नी लीलावती ने अपने पती से श्री सत्यनारण भगवान का व्रत करने के लिए कहा तो वह बोला अभी जल्दी क्या है मैं इधर व्यापार में बहुत व्यस्त हूं जब हमारी बेटी बड़ी हो जाएगी और इसका व बड़ी होने लगी इस प्रकार 16 वर्ष बीट गए एक दिन व्यापार में बहुत सधन कमा कर घर लोटे व्यापारी ने जब अपनी बेटी को सहिलियों के साथ घूंते देखा तो उसे उसके विवाहा की चिंता होने लगी व्यापारी ने कलावती के लिए सुयोग वर ढू लेटा सुन्दर और गुणुवान था सेवकों ने वापस लोटकर व्यापारी को उस वणिक के बेटे के बारे में बताया व्यापारी उस सुन्दर लड़के को देखकर बहुत प्रसन हुआ और कलावती का विवाहा धूंधाम से उसके साथ कर दिया दहेज में उसने वणि पत्ति से कहा है नाच आपने कलावती के विवहाँ पर श्री सत्यं नारैन भग्वान का व्रत करने का निश्य किया था अब तो आपका व्रत कर लेंا चाहिए पतनी की बास सुनकर व्यापारी कहने लगा अभी तो मैं अपने दमाद के साथ व्यापार करने के लिए जा रह व्यापारी द्वारा बार बार व्रत का निश्चे करने और फिर व्रत ना करने से सत्ति नारण भगवान क्रोधित हो गए और व्यापारी को दंड देने का निश्चे कर लिया व्यापारी अपने दमाद के साथ रतनिसारपुर में पहुँचकर व्यापार करने लगा एक दिन कुछ चोर महल में चोरी करकर भाग रहे थे सैनिक उनका पीछा कर रहे थे भागते हुए चोरों ने सैनिकों से बचने के लिए चोरी का सारा धन व्यापारी की नावों में छुपा दिया खाली हाथ चोर अराम से भाग गए चोरों का पीछा करते वे सैनिक व्यापारी के पास पहुँचे उन्होंने व्यापारी की नावों की तलाशी ली तो उन्हें राजा का चोरी किया गया सारा धन भी मिल गया तब सैनिक व्यापारी और उसके दमाद को बंदी बना कर राजा के पास ले गए राजा ने उन दोनों को कारागार में डलवा दिया और उनका सारा धन भी ले लिया श्री सत्यनारण भगवान के प्रकौप से उधर लीलावती पर भी मुसीबतों का पहार तूट पड़ा उसके घर में चोरी हो गई और घर में खाने के लिए भी अनाज नहीं बचा भूग प्यास से व्याकुल होकर व्यापारी की बेटी कलावती एक प्रहमण के घर गई उस प्रहमण के घर में श्री सत्यनारण भगवान की पूजा हो रही थी तब उसने भी वहां बैटकर कथा सुनी और प्रसाद लिया घर लोटकर कलावती ने सारी बात अपनी मा लीलावती को बताई तब लीलावती ने सत्यनारण भगवान का व्रत करने का निश्य कर लिया अगले ही दिन लीलावती ने अपने परिवार और आसपास के लोगों के साथ मिलकर श्री सत्यनारण भगवान की पूजा की पूजा करने के बाद सब को प्रसाद बाट कर स्वेंभी प्रसाद ग्रहन किया लीलावती ने अपने पती और दामाद के घर लोटाने की मनुकामना से श्री सत्तिनारण भगवान का व्रत किया था लीलावती के विधिपूर्वक प्रत करने और प्रसाद ग्रहन करने से श्री सत्य नारण भगवान ने प्रसन होकर उनकी मनुकामना पूरी कर दी उन्होंने राजा चंद्रकेतु को सपने में दर्शन दे कर कहा हे राजन व्यापारी और उसका दमाद बिलकुल निर्दोश हैं सुभा उठते ही उन दोनों को आजात कर दो उन दोनों का सारा धन भी वापस लोटा दिना अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारा सारा वैभवनस्ट कर दूँगा ऐसा कहकर श्री सत्य नाराण भगवान अंतरध्यान हो गए प्राथंकाल उठते ही राजा चंद्रकेतु ने अपने मंत्रियों और राज जोतिश्यों को रात के सपने की बात बताई और सबने व्यापारी और उसके दामाद को छोड़ देने के लिए कहा तब राजा चंद्रकेतु ने तुरंट उस व्यापारी और उसके दामाद को छोड़ दिया और उनका सारा धन भी वापस कर दिया इस प्रकार श्री सत्य नाराण भगवान की कृपा से व्यापारी और उसका दामाद दोनों खुशी-खुशी अपने नगर की ओर चल दिये भोजन किया और फिर दोनों विश्राम करने लगे तब ही श्री सत्य नाराण भगवान व्यापारी की परिक्षा लेने के इरादे से सादू के रूप में उसके पास पहुचे और पूछा ही वनिक तेरी नावों में क्या समान रखा हुआ है व्यापारी ने मन ही मन सोचा कि यह सादू अवशी कुछ मांगने की इच्छा से सामान के बारे में पूछ रहा है यह सोचकर व्यापारी ने जूट बोल दिया है सादू माराज मेरी नावों में तो बेल और पत्ते भरे हुए हैं व्यापारी के जूटे बचन सुनकर सत्य नाराण भगवान ने क्रोधित ह को तेवे कहा यह वैश जो तुमने कहा है वही सत्य होगा इतना कहकर साधू रूपधारी सत्य नाराण भगवान कुछ दूर जाकर अंतरध्यान हो गए व्यापारी साधू को खाली हाथ लोटा कर बड़ा प्रसन हुआ लेकिन जब व्यापारी ने अपनी नावों में धन की जगह बेल और पत्ते भरे वे देखे तो वह जोर जोर से रोने लगा मनी मन अपनी झूट बोलने पर पश्चयताप भी करने लगा रोते रोते व्यापारी बेहोश हो गया कुछ देर बाद जब उसे होश आया तो वह फिर विलाप करने लगा तब उसके दामाद ने कहा यह सब सादू के श्राप के कारण हुआ है इसलिए वही सादू इस विपत्ति से छुटकारा दिला सकते हैं दामाद की बाद सुनकर व्यापारी सादू के तलाश में चल पड़ा कुछ देर ढूनने पर सत्यनारण भगवान मिल गए व्यापारी ने सादू रूप धारी सत्यनारण भगवान के चर्णों में गिर कर जूट पोलने के लिए शमा मागी तब सत्यनारण भगवान बोले हे बनिक पुत्र तुने बार बार सत्यनारण भगवान अर्थात मेरी पूजा करने के लिए कहा किन्तु कभी पूजा नहीं की तब व्यापारी ने हाथ जोड़ कर कहा ये भगवन आप तो दीन दुख्यों के कस्ट दूर करने वाले हैं सभी की मनुकामनाई पूरी करते हैं मेरी इसकल्ती को शमा कर दीजिए मैं सदा आपका व्रत और पूजा किया करूंगा आप मुझ पर कृपा किजिए व्यापारी की शमयाशना सुनकर साद मुमाराज ने उसे शमा कर दिया उसी समय व्यापारी की नावों में भरेवे पेल पत्ते धन धान्ने में परिवर्थित हो गए व्यापारी ने अपने सेवकों के साथ अगले दिन श्री सत्य नारैंड का व्रत करके उनकी पूजा की सबको प्रसाद बाढ़ कर स्वयम भी प्रसाद ग्रहन किया उसके बाद व्यापारी ने अपने नगर की और प्रस्थान किया अपने नगर में पहुँचकर व्यापारी ने एक सेवक को अपने घर भेजा सेवक ने उसके घर पहुँचकर उसकी पत्मी लिलावती को उनके आने की सूचना दी उस समय लिलावती और कलावती दोनों श्री सत्यनारान भगवान की पूजा कर रही थी पती और दमात के लोट आने का समचार सुनकर लीलावती ने पूजा करके प्रसाद ग्रहन किया और कलावती से कहा कि बेटा मैं नदी के किनारी जा रही हूं तु घर का काम पूरा करके आ जाना यह कहकर लिलावती नदी के ओर चल पड़ी परंतु कलावती पती से मिलने की खुशी में प्रसाद ग्रहन किये बिना ही घर से निकल कर नदी किनारे जा पहुँची उसके प्रसाद ग्रहन ना करने के कारण सत्यनारेन भगवान क्रोधित हो उठे उन्होंने व्यापारी की नावों को नदी में डुबा दिया अपने पती को वहाँ पर ना देखकर कलावती जोर जोर से रोने लगी तब व्यापारी ने कहा यहे पुत्री आवश्य ही तुझसे कोई भूल हुई है उसी भूल के कारण श्री सत्यनारन भगवान ने तुझे यह दंड दिया है तब व्यापारी ने सत्यनारन भगवान से प्रार्थना की हे भगवान मेरी परिवार के किसी इस्त्री पुरुष से अगर कोई भूल हुई हो तो उसे अवश्य शमा कर देना तब ही आकाश पाणी हुई हे बनिक पुत्र तेरी कन्या मेरा प्रसाद ग्रहन किये बिना ही चली आई अगर अब घर पहुँचकर तेरी कन्या प्रसाद ग्रहन करके वापस आ जाए तो उसे पती के दर्शन हो पाएंगे और दूबी हुई नावें भी उपर आ जाएंगी तब कलावती ने ठीक वैसा ही किया उसके प्रसाद ग्रहन करने और वापस लोटने पर नावें जलके उपर आ गई और दामाद भी सुरक्षित नदी से बाहर निकल आया घर लोटकर व्यापारी ने अपने परिवार और बंदू बांधवों के साथ मिलकर विदी विधान से श्री सत्य नारायन भगवान की पूजा की उनकी सभी मनुकामनाई पूरी हुई और वह आनंद पूर्वक जीवन यापन करते हुए अंत में विष्णू लोग को चले गए श्री सूत जी कहने लगे हे रिशियो मुनियो मैं और भी एक कथा सुनाता हूँ कौशलपुर में एक राजा था तुंगधवज उसकी प्रजा उसकी छत्रचाया में बड़े आनंद से रहती थी राजा तुंगधवज अपनी प्रजा के सुख दुख का बहुत ही ध्यान रखता था लेकिन एक बार उसने भी सत्यनारण भगवान का प्रसाद ग्रहन नहीं किया तब सभी को चिंताओं से मुक्त करके धन संपती से भंडार भरकर प्राणियों को जीवन के सबी सुख देने वाले श्री सत्यनारण भगवान ने राजा को प्रसाद ग्रहन ना करने का एक तंड दिया एक दिन राजा तुंगद्वत जंगल में हिंसक पशों का शिकार करने निकला हुआ था तेजी से घोड़ा दोड़ा कर शिकार का पीछा करते वे वे अपने सैनिकों से अलग हो गया और देर तक हिंसक जानवरों का शिकार करता रहा इसलिए कुछ देर अराम करने की इच्छा से वे एक बड़ी व्रिक्ष के नीचे जाकर बैठ गया पास में ही कुछ चरवाहे श्री सत्य नारण भगवान की पूजा कर रहे थे राजा ने उनके पास से गुजरते वे श्री सत्य नारण भगवान को नमस्कार नहीं किया चरवाहों ने राजा को पूजा के बाद प्रसाद दिया तो राजा ने उन्हें छोटे लोग समझकर प्रसाद भी ग्रहन नहीं किया और घोडे पर सवार होकर अपने नगर की ओर चल दिया राजा जब अपने नगर में पहुँचा तो देखा कि उसका सारा वैभाव और धन संपत्ति आदी नस्ठ हो गया है श्री सत्य नारण भगवान के प्रकोप से राजा निर्धन हो गया था तब राज जोतिशी ने राजा से कहा हे महराज आपसे अवशी ही कोई भूल हुई है अगर आप उस भूल का प्रैशित करने तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा राजा को तुरंत अपनी भूल का इस्मरण हो आया अथा मंदिर में जाकर राजा ने श्री सत्य नारण भगवान से शमा मागी और उनकी पूजा की पूजा के बाद प्रसाद ग्रहन करने से श्री सत्य नारण भगवान की कृपासे चमतकार हो गया राजा का खोया हुआ वैभव पुनह लोटाया शीरी सत्य नारण भगवान के करपा से जीवन के सभी सुखों को भोग कर अंत में राजा तंगुदवज वैकुंठ धाम को गया और मौक्ष को प्राप्त किया श्री सत्यनारण भगवान के व्रत पूजन को जो भी मनुषय करता है उसके सभी दुख सभी चिंताये नस्थ हो जाती है। उनके घर में धंधान के भंडारे भरी रहते हैं। निसंतानों को संतान की प्राप्ती होती हैं और सभी मनुकामनाओं को प्राप्त कर अंत में मोक्ष को प्राप्त कर सीधे व्यकुंट धाम को जाता है। श्री सूत जी महराज आगे कहने लगे हेश्रेष्ट मुनियों श्री सत्यनारन भगवान के व्रत को पूर्व जनम में जिन लोगों ने किया हैं उन्हें दूसरे जनम में सभी तरह से सुख प्राप्त हुए। वर्ध शतानन ब्रहामने पूर्व जन में सत्यनारेन भगवान का विधी पूर्वक वरत किया तो दूसरे जनम में सुधामा के रूप में भगवान की पूजा करते वे अंत्में मौख्ष को प्राप्थ हुए उलका मुख नाम के राजा ने अगले जनम में राजा दश्रत के रूप में मुख्ष को प्राप्त किया उन्होंने बताया कि व्यापारी ने अगले जनम में अपने पुत्रों को आरे से चीर कर भगवान की कृपा से व्यकुंट धाम को प्राप्त किया राजातुं गुद्वाज अगले जना में मनु के रूप में जन्म लेकर भगवान की पूजा पांट करते वे वैकुटु धाम को गए हे रिश्यों मुनियों श्री सत्य नारण भगवान का व्रत और पूजन मनुश्य को सभी चिंताओं से मुक्त करता है धन संपत्ति के भंडार भरकर अंत में जन्म जन्मांतर के चक्रिवियों से मुक्ति दिला कर मौक्ष प्रदान करता है यह ती सत्य नारण भगवान की कथा बोलो सत्य नारण भगवान की